पढ़ता है इसलिए भोजन बड़े ध्यान से बनाना चाहिए चिंता दुख गुसे में कभी खाना नी बनना चाहिए और हमें क्लियर होना चाहिए हम किसके बने हुए हैं किसके हाथ का बना हुआ खाना खा रहे हैं ऐसे ही नहीं पहले जमाने में लोग अपने खाना अपने साथ लेकर जाते थे यहां तक कि अपनी पानी की बोतल भी अपने साथ लेकर जाते थे क्योंकि उनको पता था वो जिस घर का पानी पिएंगे उस घर की सारी बाते उनके मन की स्तिती पर आ जाएंगी क्योंकि पानी व और पानी का डाइरेक्ट असर पड़ता है तो बना सकते हैं प्रशाद रोज घर में बनाना शुरू करें प्रशाद जिस घर में प्रशाद बनेगा जिस घर में पानी अम्रित बन जाएगा वो घर स्वर्ग बन जाएगा उस घर में सारे देवी देफताई वाले संसकार वाले हो जाएंगे सब देने वाले हो जाएंगे क्योंकि सात्विक प्योर शक्ति शाली प्रशाद रोज खाते हैं खाना जहां बन रहा है रसोई घर वहां 24 घंटे परमात्मा के याद के गीत चले मंत्र चले भजण चले लेकिन 24 घंटे रसोई घर में चलता रहे एक एक शब्ध जो भोजन में जाएगा शबजी, फल, पानी में जाएगा high energy vibrations रसोई घर मंदिर बन जाएगा पूरा घर स्वर्ग बन जाएगा खाना खाने से पहले बच्पन से सीखाता कि खाना खाने से पहले परमात्म को याद करना है कौन-कौन तीन टाइम खाना खाने से पहले कि रुक के पहले भगवान को याद करके फिर खाना खाते है कौन-कौन टीवी के रिमोट को याद करके खाना खाते है किसी एक को तो याद करेंगे इना एक मर्यादा बना लेजिए घर की कि खाना खाते समय हमारे घर में टीवी नहीं चलेगा और हमारे घर में कोई फोन अपने पास नहीं रखेगा, खाना खाते समय सिंपल मर्यादा है, न फोन, न टीवी खाना खाते समय खाना खाने से पहले भगवान को याद करके, उसको शुक्रिया करके और फिर उस भोजन में अपने वो संकल्प डालके मैं शक्ति शाली आत्मा हो, मैं शान्स वरुपात्मा हो, मैं शान्ती के सागर पढमात्मा की संतान हो, अपने भोजन और पानी में ऐसे श्रेष्ट संकल्प डालें, वो प्रशाद बन जाता है, हम सब घर पे प्रशाद बना सकते हैं, तो धन दुआओं के साथ आएगा, अन स सुबा का पहला घंटा, और रात का आखरी घंटा, कुछ नेगिटिव